जय श्री महाकाल मित्रों, एस्ट्रो संचालन में आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मित्रों, मंगल एक ऐसा ग्रह है कुंडली का जो सारी चीज़ों को बैलेंस करने में आपको सहयोग करता है। और अगर मंगल नाराज हो तो जीवन में बहुत सारी बाधाएं भी पैदा हो जाती है, जैसे रोजगार में बाधाएं, विवाह में बाधाएं या अन्य mangal dosh के कारण जो सारी चीज़ें पैदा होती है वो आपको परेशान करना शुरू कर देती है। अब बात करें कि मंगल क्या, तो मंगल भवन अमंगलकारी, मंगल है वहाँ अमंगल हर लेता है, है ना। और इसके प्रतीक देवता हैं बालाजी महाराज, हनुमान जी। अब आपको करना क्या है, मंगल से संबंधित यदि आपके जीवन में दोष है, विवाह में बाधाएं आ रही है, कार्यों में रुकावट आ रही है, पितृदोष से परेशान है या अन्य कोई समस्या आ रही है, रोजगार में समस्या आ रही है, आपको एक प्रॉपर रोजगार नहीं मिल रहा, आपको जीवन में जो सफलता चाहिए वो नहीं मिल रही है, आप जिस तरह का कार्य करना चाह रहे हैं उसमें आपको 99 पे जाके खराब हो रहा है, तो क्या, तो एकमात्र देव हैं मंगल देव, जिन्हें आप पकड़ लें। या तो आप उज्जैन महाकाल में जाकर मंगलनाथ की पूजा करवाएं, अन्यथा एक घरेलू उपाय, एक दो उपाय मैं आपको बता रहा हूं, वो आप कर सकते हैं। आपको करना यह है मित्रों कि आपको किसी भी हनुमान मंदिर में लाल अक्षरों में प्रिंटेड पुस्तक, जिसमें हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, हनुमान अष्टक और श्री राम वंदना ये जो लिखी हुई हो, इस तरह की पुस्तक आप लोगों में वहां जाकर बांट दें। उस मंदिर प्रांगण में भक्तों में आप जाके बांटें। जितने लोग जितनी बार उस हनुमान चालीसा को, बजरंग बाण को, हनुमान अष्टक को, संकट मोचन हनुमान अष्टक को पढ़ेंगे, उतना आपको लाभ होगा। एक काम आप और कर सकते हैं कि आप वहां पर मंदिर में किसी फ्लेक्स पर लाल अक्षरों से हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, संकट मोचन हनुमान अष्टक, श्री राम स्तुति, कुछ भी आप प्रिंटेड करवा के वहां पर आप किसी दीवार पर उसको चिपका दें। जितने लोग उसको पढ़ेंगे उतना आपको फायदा होगा। एक काम और कर सकते हैं कि आप किसी भी हनुमान मंदिर में एक लाल पर्दे पर चमकीले अक्षरों से, पीले चमकीले अक्षरों से आप उस पर जय श्री राम लगा दें और तोरण द्वार की तरह हनुमान मंदिर के बाहर आप उसको लगा दें। जितने भी लोग आएंगे जाएंगे, उसको पढ़ेंगे देखेंगे, उसका आपको लाभ मिलेगा। बालाजी महाराज आप पे प्रसन्न होंगे, क्योंकि जय श्री राम उनके अपने इष्ट का नाम है। जितने भी लोग जय श्री राम बोलेंगे बालाजी महाराज उतना खुश होंगे, और वो जितना खुश होंगे आपके कार्य निर्विघ्न रूप से आपके बनते चले जाएंगे। एक और उपाय मंगल देव को खुश करने का आपको बता सकता हूँ, अंतिम और अच्छा उपाय, अचूक उपाय। आप सोमवार, मंगलवार और शनिवार के दिन इन 3 दिन आप पीपल के पत्तों पर लाल सिंदूर से अनामिका अंगुली से जय श्री राम लिखते हैं और उसको कच्चे सूत में पिरो के उस माला को आप बालाजी महाराज के ऊपर पहना दें, उन्हें अर्पित कर दें। ये करने से भी मंगल दोष दूर होंगे और आपके जीवन के सारे जो बुरे दिन हैं, बुरा समय है या घटना है, वो धीरे धीरे या जो समस्या है वो रिजॉल्व होना शुरू होगी और खुशियाँ आएंगी। इस तरह की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें। फिर मिलेंगे। जय श्री महाकाल। धन्यवाद।